Good morning students. आज हम the portrait of a lady का सेकंड पार्ट पढ़ेंगे, जो कि खुशवंत सिंह के द्वारा लिखा गया है। देखिए अब आगे के पार्ट में वो क्या कहते हैं। When I went to university, जब मैं यूनिवर्सिटी गया, I was given a room of my own, मुझे अपना एक कमरा दे दिया गया। The common link of friendship was snapped. Snapped यानी टूट जाना। जो कॉमन लिंक यानी जो साझा संबंध था और फ्रेंडशिप दोस्ती का, वाज स्नैप्ड, वो भी टूट गया। My grandmother accepted her seclusion with resignation. मेरी दादी ने एक्सेप्टेड स्वीकार कर लिया था हर सेक्लूजन यानी अपने अकेलेपन को, अपने एकांत को, विद रेजिग्नेशन सहमति के साथ। उन्होंने अपने एकांत को सहमति के साथ स्वीकार कर लिया। She rarely left her spinning wheel to talk to anyone. वो टू टॉक टू एनीवन किसी से भी बात करने के लिए मुश्किल से ही अपना स्पिनिंग व्हील यानी चरखा छोड़ती थी। फ्रॉम सनराइज टू सनसेट, सुबह से लेकर शाम तक, she sat by her spinning wheel spinning and reciting prayers. वो अपने उस चरखे के पास बैठी रहती एंड रिसाइटिंग प्रेयर्स और प्रार्थनाएं कहती रहती। ओनली इन द आफ्टरनून, केवल दोपहर को, she relaxed for a while, वो थोड़ी देर के लिए आराम करती, टू फीड द स्पैरोज, गौरैया को खाना खिलाने के लिए। While she sat in the veranda, और जब वो बरामदे में बैठती, breaking the bread into little bits, bread यानी ब्रेड के टुकड़े करके, छोटे छोटे ब्रेड के टुकड़े करके, हंड्रेड्स ऑफ लिटिल बर्ड्स, तो सैकड़ों छोटे छोटे पक्षी, कलेक्टेड इकट्ठे हो जाते, राउंड हर उनके चारों ओर, creating a veritable bedlam of chirping, और उनके चारों ओर इकट्ठे होकर वो चर्पिंग यानी चहचहाहट की, और बेडलम का मतलब होता है शोरगुल करना, वो अपनी चहचहाहट से एक बहुत ही अलग प्रकार का वास्तविक शोर करते। वेरिएटेबल का मतलब होता है वास्तविक। Some came and perched on her legs, कुछ आते और पर्स्ड यानी बैठ जाते, ऑन हर लेग्स उनके पैरों पर, अदर्स ऑन हर शोल्डर्स कुछ उनके कंधों पर, some even sat on her head कुछ उनके सिर पर भी बैठ जाते। She smile, वो मुस्कुराती, but never shooed them away. Shoot them का मतलब होता है भगा देना, और वो उन्हें कभी भी भगाती नहीं थी। It used to be the happiest half hour of the day for her, और ये उनके लिए दिन का सबसे सुखद आधा घंटा होता था, यानी इस आधा घंटे में वे बहुत ही खुश महसूस करती थीं।
When I decided to go abroad, और जब मैंने अब्रोड यानी विदेश जाने का निश्चय किया, फॉर फर्दर स्टडीज़ आगे के अध्ययन के लिए, I was sure तो मैं निश्चित था, my grandmother would be upset कि मेरी दादी अपसेट यानी दुखी हो जाएंगी। I would be away for five years, मैं पाँच सालों के लिए जा रहा था। And her age one could never tell, और उनकी उम्र में कोई भी ये नहीं कह सकता। But my grandmother could, केवल मेरी ये दादी ही कह सकती थी। मतलब यहाँ इस बात से है कि जो उनकी उम्र थी उस उम्र में उनके साथ कुछ भी हो सकता था, उनकी डेथ भी हो सकती थी, इस बारे में कोई नहीं कह सकता। और ये बात सिर्फ मेरी दादी ही कह सकती थी वो कितने साल कितने दिन तक जीवित रहेंगी। She was not even sentimental, वो बिल्कुल भी भावुक नहीं थी। She came to leave me at the railway station, वो मुझे रेलवे स्टेशन पर छोड़ने आई। बट did not talk, लेकिन उन्होंने बात नहीं की, और शो एनी इमोशन, ना ही कोई भावनाएं दिखाईं। Her lips moved in prayer, उनके होंठ प्रार्थना में चलते रहे। Her mind was lost in prayer, और उनका माइंड भी प्रार्थना में ही खोया हुआ था। Her fingers were busy in telling the beads of her rosary, और उनकी उंगलियां भी अपनी माला के मोतियों को जपने में व्यस्त थीं। Silently she kissed my forehead, चुपचाप उन्होंने मेरे माथे को प्यार किया, माथे पर प्यार किया। एंड when I left, और जब मैं जाने लगा, I cherish the moist imprints, तो मैंने उनके मॉइस्ट यानी नमी भरे, इम्प्रिंट्स का मतलब होता है जो निशान है, यानी उनके जो निशान थे उनके प्यार करने के, चेरिश्ड उन्हें संजो कर रखा, चेरिश्ड यानी संजो कर रखा, एज परहैप्स जैसे कि शायद the last sign of physical contact between us, शायद ये हमारे बीच के फिजिकल कांटेक्ट यानी शारीरिक संपर्क के आखिरी निशान हों। But that was not so, लेकिन ऐसा नहीं था। आफ्टर फाइव ईयर्स, पाँच साल के बाद, I came back home, मैं घर वापस आया, and was met by her, और उनसे मिला, एट द स्टेशन, स्टेशन पर ही, और मैं उनसे स्टेशन पर ही मिला। She did not look a day older, वो एक दिन भी बूढ़ी नहीं दिखाई दी। She still had no time for words, उनके पास अभी भी शब्दों के लिए समय नहीं था। And while she clasped me in her arms, और जब उन्होंने मुझे अपने बाहों में कस लिया, I could hear her reciting prayer, तो मैं उनकी बोलती हुई उस प्रार्थना को सुन सका। Even on the first day of my arrival, यहाँ तक कि मेरे पहुँचने के पहले दिन ही her happiest moments were with her sparrows, उनके सबसे सुखद पल उन्हीं गौरैया, उन्हीं पक्षियों के साथ थे। हुम she fed longer, जिन्हें वो इतने समय से खिलाती आ रही हैं। एंड विथ फ्रिवलस रिब्यूक्स, और फ्रिवलस यानी कि बहुत ही छोटी मोटी जो तुच्छ सी रिब्यूक्स यानी झिड़कियाँ या किसी प्रकार से स्कॉल्ड यानी डांटना फटकारना, जो उनके साथ काफ़ी समय से जो उनको खिलाती आ रही हैं और उनको छोटी मोटी झिड़कियाँ भी देती आती हैं। In the evening, in the evening a change came over her, और शाम के समय उनमें एक चेंज आया, उनमें परिवर्तन आया। She did not pray, उन्होंने प्रार्थना नहीं की। She collected the women of the neighbourhood, उन्होंने कलेक्टेड यानी इकट्ठी की, वुमेन महिलाएँ, ऑफ द नेबरहुड पड़ोस की, उन्होंने पड़ोस की महिलाओं को इकट्ठा किया। गॉट एन ओल्ड ड्रम, एक पुराना कोई ड्रम निकाला, एंड स्टार्टेड टू सिंग, और गाना शुरू कर दिया। फॉर सेवरल आवर्स, कई घंटों तक, she thumped the sagging skins of the dilapidated drum and sang of the home coming of warriors. Home coming of warriors, जो योद्धा घर लौट कर आते हैं उन योद्धाओं के घर वापस आने के गीत। और डेलिपेटेड ड्रम का मतलब होता है कि टूटा फूटा जो ड्रम था, उनका जो ढोल था वो ढोल। और स्किन्स का मतलब होता है जो ढोलक के दोनों तरफ जो, अ, खाल होती है उस खाल के बारे में, और सैगिंग लटकती हुई, यानी उस ढोल के जो टूटे फूटे ड्रम था उसकी लटकती हुई खाल को कई घंटों तक उन्होंने पीटा और घर लौटते हुए उन योद्धाओं के गीत गाए। We had to persuade her to stop to avoid over straining. We had to persuade, हमने उन्हें राजी किया, टू स्टॉप ये रोकने के लिए, टू अवॉइड ओवर स्ट्रेनिंग जो कि वो ज़्यादा अधिक थकान उन्हें ना हो जाए, उस थकान से रोकने के लिए हमने उन्हें राजी किया। That was the first time, और ये पहली बार था, since I had known her that she did not pray, जब मुझे ये कि ये पहली बार था कि जब मैं ये जान पाया कि ये उनकी प्रार्थना नहीं हुई, यानी उन्होंने प्रार्थना नहीं की। इतने सालों से वो उसे देखता आ रहा था कि वो शाम के समय प्रार्थना करती थी, किस तरह से वो पूजा करती थी, क्या करती, और वो ये उसने कहा कि ये पहली बार हुआ था कि इस बार उन्होंने जो प्रार्थना नहीं की।
द नेक्स्ट मॉर्निंग, और अगली सुबह, she was taken ill, वो बीमार हो गई। It was a mild fever, mild यानी हल्का सा, हल्का सा बुखार था। And the doctor told us, और डॉक्टर ने हमें बताया, दैट इट वुड गो, कि वो चला जाएगा, यानी जो बुखार है वो उतर जाएगा। But my grandmother thought differently, लेकिन मेरी दादी कुछ अलग ही सोचती थी। She told us, उन्होंने कहा, हमें बताया, that her end was near, कि उनका अंत, उनका एंड करीब है, पास ही है। She said, उन्होंने कहा, दैट कि since only a few hours before the close of the first chapter of her life she had omitted to pray. उन्होंने हमसे कहा ओनली ए फ्यू आवर्स, कि केवल कुछ एक घंटे ही, बिफोर कुछ घंटे पहले, the close of the first chapter, जो उनके जीवन का फर्स्ट चैप्टर था, जो उनके जीवन का प्रथम अध्याय था, उसके खत्म होने से कुछ समय पहले ही she had omitted to pray, उन्होंने प्रार्थना छोड़ी। She was not going to waste any more time talking to us, वो समय बर्बाद नहीं करना चाहती थी, टॉकिंग टू अस, हमसे बात करने में, यानी वो हमसे बात करने में और समय बर्बाद नहीं करना चाहती। वी प्रोटेस्टेड, प्रोटेस्टेड यानी विरोध करना, हमने विरोध किया, but she ignored our protest, लेकिन उन्होंने हमारे विरोध को इग्नोर कर दिया, यानी उसे अनदेखा कर दिया। She lay peacefully in bed praying and telling her beads, वो शांतिपूर्वक बिस्तर पर लेटी रहीं और प्रार्थना करती हुई लेटी रहीं, एंड टेलिंग हर बीड्स, और अपने मोतियों की माला को जपती रहीं। Even before we could suspect her lips stopped, इससे पहले कि हम संदेह करते कि उनके होंठ रुक गए हैं, मूविंग चलना यानी हिलना बंद हो गए हैं, and the rosary fell from her lifeless fingers, और जो माला है वो उनकी लाइफलेस फिंगर्स यानी कि निर्जीव उंगलियों से गिर गई है। A peaceful pallor spread on her face and we knew that she was dead. और तब हमें ये पता चला कि उनके चेहरे पर एक पीलापन, पैलर यानी पीलापन, पीसफुल शांतिपूर्ण, एक शांतिपूर्ण पीलापन उनके चेहरे पर फैल गया और हमने जाना कि वो मर गई, यानी वो नहीं रही। We lifted Her off the bed and as is customary, हमने उन्हें बिस्तर से उठाया, जैसा कि कस्टमरी यानी रिवाज था, जैसा कि रिवाज है हमने उन्हें बिस्तर से उठाया। Laid her on the ground, और ज़मीन पर लिटा दिया। And covered her with a red shroud. Red shroud यानी लाल श्राउड का मतलब होता है कफन जो मृत लोगों के ऊपर डाला जाता है, और उन्हें एक लाल कफन से ढक दिया। After a few hours of mourning, और मॉर्निंग का मतलब होता है विलाप करना, और विलाप करने के कुछ घंटों के बाद we left her alone, हमने उन्हें अकेला छोड़ दिया। To make arrangements for her funeral, arrangement यानी व्यवस्था करने के लिए, हर फ्यूनरल उनके अंतिम संस्कार की, उनके अंतिम संस्कार की व्यवस्था करने के लिए हमने उन्हें अकेला छोड़ दिया। In the evening we went to her room, और शाम को हम उनके कमरे में गए। विद ए क्रूड स्ट्रेचर, एक क्रूड स्ट्रेचर यानी जो अर्थी होती है उसके लिए, कि अर्थी को लेकर, to take her to be cremated, हम उनके कमरे में उनकी अंत्येष्टि के लिए उन्हें ले जाने के लिए अर्थी के साथ उनके कमरे में गए। The sun was setting, सूरज छिप रहा था। And had lit her room, और उनके कमरे को जला दिया, मतलब रोशन कर दिया गया। And veranda with a blaze of golden light, और बरामदे को भी गोल्डन लाइट, सुनहरी लाइट की रोशनी से। We stopped half way in the courtyard, हम आँगन में ही आधे रास्ते में रुक गए। All over the veranda and in her room, पूरे बरामदे में और उनके कमरे में। Right up to where she lay dead, जहाँ वो मृत पड़ी थी ठीक वहाँ। And stiff wrapped in the red shroud, और उस लाल कफन में, स्टिफ यानी कड़क, और उस लाल रंग के कफन में कड़क अकड़ी हुई पड़ी थी। Thousands of sparrows sat scattered on the floor, हजारों स्पैरोज पक्षी गौरैया वहाँ बिखरी हुई उस फर्श पर बैठी थीं। There was no chirping, वहाँ बिल्कुल भी चर्पिंग चहचहाहट नहीं थी। We felt sorry, हम बहुत दुखी थे। फॉर the birds, उन पक्षियों के लिए। And my mother fetched some bread for them, मेरी माँ उनके लिए फेच यानी ले आई कुछ ब्रेड, मेरी माँ उनके लिए कुछ ब्रेड ले आई। She broke it into little crumbs, उन्होंने उसे छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ा। The way, उसी तरह से my grandmother used to, जैसा कि मेरी दादी करती थी। And threw it to them, और उनके लिए डाल दिया। The sparrow took no notice of the bread, उन स्पैरोज ने, उन गौरैया ने उस ब्रेड की तरफ बिल्कुल ध्यान नहीं दिया। When we carried my grandmother's corpse off, और जब हम अपनी दादी के मैं अब हम अपनी दादी के शव को ले गए। They flew away quietly, वो चुपचाप उड़ गईं। नेक्स्ट मॉर्निंग, अगली सुबह, the sweeper swept the bread crumbs, sweeper यानी झाड़ू लगाने वाले ने ब्रेड क्रम्स को झाड़ू से झाड़ दिया एंड टू डस्टबिन, और डस्टबिन में डाल दिया। यानी जो झाड़ू लगाने वाला सुबह आया उसने उन्हें झाड़ कर झाड़ कर डस्टबिन कचरेदान में डाल दिया। ये था हमारा chapter portrait of a lady. अब इसके क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, that was the turning point in our friendship, what was the turning point? यानी ये हमारी मित्रता का निर्णायक पक्ष था, निर्णायक मोड़ था। तो वो निर्णायक पक्ष, निर्णायक पॉइंट क्या था? तो वो क्या था? जैसा कि हमने पढ़ा भी था चैप्टर में कि जब वो अपने पिता के साथ उनके शहर वाले घर में शिफ्ट हो गए थे, वो उनकी लाइफ का निर्णायक पॉइंट था। तो देखिए, being settled in the city with the author's parents was the turning point in their friendship. यानी जिनकी दोस्ती का जो निर्णायक पक्ष था वो था लेखक के पिता के साथ शहर में बस जाना। Now his grandmother could not go to school with him and help him in his studies. अब उनकी दादी उनके साथ स्कूल नहीं जा जा सकती थी और ना ही उनकी पढ़ाई में किसी तरह की उनकी मदद कर पाती थी। Question number two, how did the grandmother help her grandson in the morning before going to school? दादी कैसे मदद करती थी अपने ग्रैंडसन की, जो उनका पौत्र था उसकी सुबह स्कूल जाने में? तो वो क्या क्या करती थी, वो किस तरह से उसे तैयार करती थी, वो सारी बातें लिखेंगे। जैसे she woke him up in the morning, वो उसे सुबह जल्दी उठाती। Got him ready for school, school के लिए तैयार करती। She would fetch his wooden slate, वो उसकी वुडन स्लेट यानी उसकी जो लकड़ी की स्लेट थी उसे लाती। Which she had washed and plastered with yellow chalk, जिसे उन्होंने धोकर और येलो चॉक से पोत कर रखा था। टिनी अर्थन इंक पॉट, छोटा सा मिट्टी का दवात, एंड ए रेड पेन और एक लाल pen. Tie them in a bundle, उन्हें एक बंडल में बांध देती, एंड हैंड टू हिम, और उन्हें पकड़ा देती। She gave him breakfast before going to school, और स्कूल जाने से पहले वो उन्हें ब्रेकफास्ट भी देती थी। Question number three, what were the grandmother's view about learning music? यानी संगीत के बारे में, जो संगीत सीखते थे वो स्कूल में, तो संगीत सीखने के बारे में दादी के क्या विचार थे?
दादी का क्या दृष्टिकोण था? तो the grandmother thought that music had lewd association. दादी सोचती थी कि संगीत ल्यूड एसोसिएशन यानी कामुकता से संबंधित है। It was the monopoly of harlots and beggars. ये इस पर यानी किस पर? संगीत पर हार्लोट्स वैश्याओं का और बेगर्स भिखारियों का ही एकाधिकार है। It was not meant for gentle folk. ये सज्जन लोगों के लिए, जेंटल फॉक यानी सभ्य पुरुषों के लिए नहीं है। She did not like it at all, और वो इसे बिल्कुल भी पसंद नहीं करती थी। Question number four, describe the grandmother's association with the sparrows. दादी का संबंध उन पक्षियों के साथ बताइए, यानी उन पक्षियों के साथ, उन स्पैरोज के साथ, उन गौरैयों के साथ दादी का कैसा संबंध था? तो in the afternoon the grandmother would feed the sparrows. दादी दोपहर को उन पक्षियों को खाना खिलाती। Sparrows used to come and perch on her legs. गौरैया आते और उनके पैरों पर बैठ जाते, शोल्डर्स कंधों पर, and even on her head, यहाँ तक कि उनके सर पर भी। She smiled, वो मुस्कुराती, but never shooed them away, लेकिन उन्हें कभी भगाती नहीं थी। ऑन हर डेथ, और उनकी मृत्यु के समय they also मॉर्न, उन्होंने भी शोक जताया। They took no notice of the bread thrown to them, और उन्होंने उन ब्रेड की तरफ ध्यान भी नहीं दिया जो उन्हें डाली गई थी। Question number five, what did the grandmother do on the eve of the author's return from abroad? यानी जब लेखक अब्रोड से, विदेश से लौटे थे, उस समय दादी ने क्या किया, उस शाम दादी ने क्या किया? तो she collected the women of the neighbourhood, उन्होंने पड़ोस की औरतों को इकट्ठा किया। गॉट एन ओल्ड ड्रम, एक पुराना ड्रम लिया, एंड स्टार्टेड टू सिंग, और गाना शुरू कर दिया। फॉर सेवरल आवर्स, कई घंटों तक। She thumped the sagging skins, वो उसकी लटकती हुई स्किन खाल को थपकी देती, बजाती। ऑफ the डायलिपेटेड ड्रम, उस डायलिपेटेड ड्रम यानी उस टूटे फूटे ढोल पर। And sang of the home coming of warriors, और होम कमिंग उन योद्धाओं के घर लौटने के गाने गाए। ये काम उन्होंने किया। ये था हमारा chapter two, the portrait of a lady. I hope आपको ये चैप्टर अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। एक बार इसे अपने आप घर पर खुद पढ़कर प्रैक्टिस कीजिए कि किस तरह से क्वेश्चंस इस चैप्टर से आ सकते हैं। फिर उन इसका एक बार अच्छी तरह से हिंदी में पूरा अर्थ अगर आपको समझ में आ जाता है तो इसके क्वेश्चन आंसर कैसे भी आए, कहीं से भी आए, आप बड़े आराम से कर सकते हैं। धन्यवाद।